देव उठने एकादशी के दिन भगवान विश्णु चार महीने की नीन के बाद जागते हैं। तुलसी विवा कई जन्मों के पापों को नश्ट करता है। इस दिन फ्रत रखने से अनन्द पुर्णे की प्राप्ती होती है। जिनका दामपत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं चल रहा होता, वो लोग सुखी दामपत्य जीवन के लिए तुलसी विवा जरूर करवाए। जिन लड़कियों का विवा नहीं हो रहा हो, वो भी तुलसी विवा जरूर करें। तुलसी पूजा करवाने से घर में सुख और शांती आती है, तथा संतान योग्य होती है। तुलसी विवा के दिन से देव उठने के बाद शादियों की लगने शुरू हो जाते हैं। कहते हैं कि जैसे आप अपनी बेटी का विवा धूमधाम से करते हैं, ठीक वैसे ही तुलसी विवा भी कराना चाहिए। तो चली इस वीडियो में आपको बताते हैं कि घर में कैसे करें तुलसी विवा। तुलसी के पौधे को लाल शुनरी उड़ाए और सारा शेंगार का समान चड़ाए। शाली ग्राम जी पर चावल नहीं चड़ते हैं, उन पर तिल चड़ाई जा सकती है। तुलसी और शाली ग्राम पर दूद में भीगी हल्दी लगाए। अगर आपको हिंदु धर्म में विवा के समय बोला जाने वाला मंगलाश्टक आता है तो वो अवश्य गाए। धूब दीब और दिया जरूर जलाए। तुलसी विवा में तुलसी के पौधे और शाली ग्राम की साथ परिक्रमा कराए और अंत में तुलसी जी की आरती गाए। तुलसी विवा के दिन किसी भी नदी में स्नान करना भी बेहत शुप माना जाता है।